Hello friends, welcome back to my channel. तो सर्दियों का मौसम है, मंडी में आंवलों की भरमार है। हर सर्दियां आपको हर घर में मिलेगी आंवले की कैंडी, आंवले का मुरब्बा और आंवले की चूरन की गोलियां। तो सोचा क्यों ना आज आपके लिए मैं कुछ हटके लेकर आऊँ, जो कि है आंवले का चटपटा मसालेदार अचार, जो बनता है सिर्फ पलक झपकते। इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ बनाइए, छौंकिए और खाइए। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो और बनाते हैं चटपटा आंवले का अचार। तो यहाँ मैंने लिए हैं कुछ 7 से 8 जितने आंवले। ये बिल्कुल फ्रेश आंवला है। जब आप मंडी से आंवला लेने जाएं तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा कि वो एकदम ग्रीन होने चाहिए, उसमें दाग नहीं होने चाहिए, दबे हुए नहीं होने चाहिए और एकदम कड़क कड़क हमारे ये आंवले होने चाहिए। थोड़े थोड़े से अगर ब्लैक कलर के स्पॉट्स हैं उनको तो हम इग्नोर नहीं कर सकते, लेकिन हाँ, जहाँ तक हो वहाँ तक एकदम फ्रेश, बड़े बड़े और एकदम ग्रीन आंवला लीजिएगा। इन सारे आंवलों को हम एक बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। उसके बाद हम एक कॉटन के कपड़े से इसे पोंछ लेंगे। तो अब हमें करना है इसे प्रेशर कुकर, सिर्फ एक सीटी। तो इन सारे आंवलों को मैं डाल दूंगी कुकर में और इसमें अब हम डालेंगे सिर्फ आधा ग्लास जितना पानी। वो भी मैंने यहाँ छोटा ग्लास लिया है, हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना। सिर्फ आधा ग्लास जितना पानी डाल के आप देख रहे हैं कि आंवला हमारे आधे से भी कम डूबे हैं। तो बस इतना पानी डाल के हम यहाँ कुकर को करेंगे बंद और इसमें लेंगे सिर्फ और सिर्फ एक सीटी। ज़्यादा सीटी मत लीजिएगा, नहीं तो आपके आंवले ज़्यादा उबल जाएंगे और वो एकदम घुटे घुटे से हो जाएंगे। यहाँ देखिए मैंने इसको कर दिया है बंद और यहाँ हो गई है हमारी एक विसल रेडी। ये देख रहे हैं, हमने इसे ओवर कुक बिल्कुल नहीं किया, ये एकदम परफेक्टली कुक है। और ये जो आंवले का पानी जो बचता है उसे बिल्कुल भी मत फेंकिएगा। उसमें या तो आप चाशनी डालिए या काला नमक डाल के पी लीजिए, ये आपकी सेहत के लिए बेहद अच्छा रहेगा। तो बस इन आंवलों को अब हम डाल देंगे एक दूसरे बाउल में और इनको होने देंगे अब हम ठंडा। आंवला जो होता है वो स्किन और बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इसमें विटामिन सी और आयरन भरपूर होता है। तो यहाँ पे मैंने आंवले को कर दिया है बॉईल। सिर्फ हमने यूँ समझिए कि हमने इसे ब्लांच किया है कुछ 1 से 2 मिनट के लिए और इसको अब हम होने देंगे ठंडा एकदम अच्छे से, या फिर जितना आप पकड़ के सहन कर सके उतना। तो देखिए यहाँ पे हो गया आंवला ठंडा। अब हमें इनकी निकालनी है फाके। आप इन फाकों को कितनी आसान तरीके से निकाल सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए आंवले को सिर्फ आप हल्के से दबाइए दोनों साइड से पकड़ के और आपके आंवले की एक एक फाँक अलग निकल के आएगी। देखिए आपको कोई भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, कितनी आसानी से सारी फाँकें निकल रही हैं, देख रहे हैं ना आप। तो इसलिए मैंने आपको कहा था कि इसमें सिर्फ आपको एक सीटी लेनी है। अगर आप ये ज़्यादा सीटी ले लेते तो दबाने में आपके आंवले सारे घुट जाते और ये आपकी जो आसानी से जो फाँकें निकल रही हैं ना वो बिल्कुल भी नहीं निकल पाती। तो सिर्फ एक सीटी लेके गैस को बंद कर दीजिएगा।
देखिए कितने आसानी से मैंने यहाँ पे फाँके निकाल लिए हैं। यहाँ पे एक आंवला में निकली हैं 6 फाँके। तो इसी तरीके से हम अपनी बाकी के आंवलों की फाँके निकालेंगे। बस साइडली दोनों साइड से दबाइए और ये अपने आप खुल जाएंगे। ये देखिए, है ना। तो बस फटाफट इसी तरीके से मैं अपने सारे आंवले की फाँकों को निकाल देती हूँ और हम तैयार कर लेते हैं अपने अचार की प्रिपरेशन। तो ऑल डन, यहाँ पे सारी फाँकें मेरी रेडी। तो अब हम चलते हैं इसे छौंकने की तरफ। तो बस एक नॉन स्टिक पैन में मैं लूँगी यहाँ पे 3 चम्मच जितना सरसों का तेल। ध्यान रखिए, आप कोई भी अचार बनाते हैं वो सरसों के तेल में ही बनाइए, उसका एक अलग ही टेस्ट और मज़ा होता है। इस तेल को हमें अच्छे से गर्म होने देना है। अब सरसों का तेल आपको किसी भी जनरल स्टोर में या फिर ग्रॉसरी के स्टोर में आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। ये हर जगह मिलता है। ये आपको छोटी बॉटल से लेके 1 लीटर की बॉटल तक मिलेगा। तो बस यहाँ पे हो गया है मेरा तेल अच्छे से गर्म और इसके अंदर अब मैं डालूंगी चुटकी भर जितना हींग का पाउडर। हींग ज़रूर डालिएगा, इससे आपके आंवले के अचार को लग जाएंगे 4 चांद। तो जैसे हमारी हींग यहाँ पक जाएगी, मैं डालूंगी इसमें 1/4 चम्मच जितना जीरा, मतलब 1/4 टेबल स्पून, और 1/4 टेबल स्पून ही मैं डालूंगी इसमें राई। ज़्यादा मत डालिएगा, ये सारी क्वांटिटी जो मैं ले रही हूँ वो 7 से 8 आंवलों की ले रही हूँ। अगर आप ज़्यादा आंवला लेते हैं तो उस हिसाब से क्वांटिटी का एडजस्टमेंट आप कर लीजिएगा। तो इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से एक बार मिक्स कर लूँगी जब तक हमारी राई और जीरा अच्छे से पक जाते हैं तब तक। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें 1/4 चम्मच जितना मेथी के दाने। इससे जो है आंवले को टेस्ट भी आता है और ये पचाने में भी अच्छे रहते हैं। और अब मैं ले रही हूँ यहाँ पे 2 लौंग और 2 काली मिर्च का पाउडर। यहाँ पे मैंने लिया है 1/4 चम्मच जितने धनिया, साबुत धनिया, जिसको मैंने हल्के से कूट लिया है, मतलब एक धनिया के मैंने 2 पीस कर लिए हैं ताकि वो अच्छे से आसानी से चबाए जा सके। और 1 चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें सौंफ। ध्यान रखिए, अगर सौंफ आपकी पहले की रखी हुई है तो उसे टेस्ट करके डालिएगा, क्योंकि जब तक सौंफ में फ्रेशनेस नहीं होती उसमें मज़ा नहीं आता। आधी चम्मच जितनी डालेंगे अब हम हल्दी, और आधी ही चम्मच मैं डालूंगी इसमें लाल मिर्च का पाउडर। तो बस यहाँ पे हमारा रेडी हो गया है पूरा अच्छे से मसाला। अगर आपको ज़्यादा चटपटा पसंद है तो इसमें लाल मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं। तो बस कुछ सेकंड के लिए हम इसे अच्छे से भून लेंगे। और अब हम डालेंगे इसमें नमक। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच जितना नमक। आप नमक अपने स्वाद के अनुसार एडजस्ट कर दीजिए।
सिर्फ कुछ सेकंड्स के लिए हमें इन सारे मसालों को अच्छे से भून लेना है ताकि जो मसाला है वो अच्छे से सब चीज़ों में कोट हो जाए। और अब हम डालेंगे इसमें अपने आंवला। सॉरी, मेरी गैस यहाँ पे बंद हो गई थी, उसे मैंने दोबारा चालू कर दिया है। और जब भी आप ये सारा मसाला डालें अपनी गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा, तेज़ मत करिएगा, नहीं तो आपके सारे मसाले जल जाएंगे। तो बिल्कुल लो फ्लेम पे सारे मसाले डालिएगा और इसको अब हम अच्छे से भून लेंगे। आंवला जो होता है वो सर्दियों में बहुत खाया जाता है क्योंकि इससे आपको गर्माहट मिलती है, आपको कैल्शियम मिलता है, इसमें आयरन भरपूर होता है, ये आपकी स्किन के लिए बेस्ट है, हेयर ग्रोथ के लिए एकदम शानदार चीज़ है। तो इसको जहाँ तक हो सके वहाँ तक यूज़ करिए, इसका अचार बनाइए या फिर आप इसका मुरब्बा बनाइए, आप इसकी लौंजी बनाइए, कुछ भी करिए, किसी भी रूप से आप आंवले को सर्दियों में ज़रूर खाइए। तो बस इसको अब हम 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे अचार हो गया है हमारा रेडी आंवले का। इसको होने देंगे अब हम ठंडा। ध्यान रखिए कोई भी अचार आप डालें उसमें पानी की नमी बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए और तेल की क्वांटिटी अच्छी रहनी चाहिए ताकि वो लंबे समय तक रहे। मैं तो आप सबको ये राय दूंगी कि जब आपका मन करे और आपके पास सामान हो तो बस फटाफट कढ़ाई लीजिए, अचार बनाइए और इन्जॉय करिए। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में अचार बनाएंगे तो उसको लंबे समय तक रखना पड़ेगा और आपको प्रिजर्वेटिव्स यूज़ करने पड़ेंगे और प्रिजर्वेटिव्स हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते। तो बस थोड़ा थोड़ा अचार बनाइए और इन्जॉय करिए। तो देखिए यहाँ रेडी है मेरा चटपटा मसालेदार आंवले का अचार। आज का ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी क्लिक करें न्यू वीडियो नोटिफिकेशन के लिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो देखा, यमी एंड डिलीशियस चटपटा स्पाइसी हमारा आंवले का अचार यहाँ रेडी है। इसे एंजॉय करिए क्रिस्पी पराठों के साथ या फिर भाखरी के साथ। मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, have a good day, bye bye and stay connected for new and innovative food recipes.